So hi everyone this is Gaurav Banerjee and welcome to my छोटा सा चैनल College Wala. तो आज के ये वीडियो होने वाला है ओएफजी COLLEGE REVIEW SERIES का 14 नंबर वीडियो, जिसमें हम डिस्कस करने वाले हैं कोलकाता के एक टॉप गवर्नमेंट कॉलेज के बारे में, जो कि एक ऑटोनोमस इंस्टीट्यूट भी है। तो हाँ, आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं government college of engineering and ceramic technology के बारे में, जिसको आप शॉर्ट में gcect के नाम पे जानते हो। तो आज की इस वीडियो में हम gcect के बारे में हर एक चीज़ डिस्कस करने वाले हैं, इसका admission procedure, courses and intake capacity, उसके बाद कट ऑफ, फीस स्ट्रक्चर, इसका average package, highest package, overall placement percentage, उसके बाद ट्रेनिंग एंड प्लेसमेंट, उसके बाद जानेंगे इसका hostel, hostel fees, infrastructure, campus life, clubs के बारे में जानेंगे। उसके बाद इस कॉलेज में क्या क्या फेस्ट होता है इसके बारे में भी जानेंगे और इस कॉलेज का कुछ प्रॉस एंड कॉन्स के बारे में भी डिस्कस करेंगे इस वीडियो में। और at the end of the video gcect के साथ थोड़ा बहुत कंपैरिजन करेंगे gcelt का, मतलब government college of engineering and leather technology का। तो वीडियो को एंड तक जरूर देखना है। और आप अगर बाकी तेरह कॉलेजेस के बारे में जानना चाहते हो तो आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स चेक कर सकते हो, कॉलेज वाइज सारा लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे ही मिल जाएगा। और आपका अगर कॉलेज या फिर कोर्सेज रिगार्डिंग कुछ भी कॉलेज आता है तो आप मुझसे कनेक्ट हो सकते हो फेसबुक पेज या फिर इंस्टा के थ्रू, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे ही मिल जाएगा। और आप अगर मेरे चैनल पर नए हो तो चैनल को एक सब्सक्राइब जरूर कर देना और ये वीडियो आपके लिए अगर थोड़ा भी हेल्पफुल होता है तो वीडियो को एक लाइक जरूर कर देना। तो चलिए आप जल्दी से देख लेते हैं gcect के बारे में हर एक डिटेल्स जो कि आपको इस कॉलेज पे एडमिशन लेने से पहले जानना बहुत ज़्यादा जरूरी है। तो पहले अगर एडमिशन प्रोसीड्योर की बात करें तो इस कॉलेज पर आप एक ओएफजी के थ्रू एडमिशन ले सकते हो या फिर अपना डिप्लोमा और बीएससी के बाद jelet के थ्रू लेटरल एंट्री भी ले सकते हो सेकेंड ईयर पे। उसके बाद अगर ब्रांचेस की बात करें तो इस कॉलेज में आपको सिर्फ तीन ही ब्रांच मिलने वाला है, Ceramic Engineering and Technology, तो इसके लिए इंटेक कैपेसिटी रहता है फोर्टी। उसके बाद कंप्यूटर साइंस इंजीनियरिंग आपको मिल जाएगा एंड इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी मिल जाएगा, तो ये दोनों ब्रांचेस के लिए भी इंटेक कैपेसिटी रहता है फोर्टी। और लेटरल एंट्री के बाद ये इंटेक कैपेसिटी हो जाता है फोर्टी एट, मतलब आपका टोटल सीट हो जाएगा सेकेंड ईयर से फोर्टी एट। उसके बाद अगर फीस स्ट्रक्चर की बात करें तो तीनों ब्रांच के लिए अलग अलग फीस स्ट्रक्चर है। जैसे कि Ceramic Technology के लिए आपको at the time of admission first semester पे पेमेंट करना होगा eight thousand one hundred one and second semester से लास्ट सेमेस्टर तक आपको हर एक सेमेस्टर में पेमेंट करना होगा फोर थाउजेंड। उसके बाद कंप्यूटर साइंस एंड इंजीनियरिंग के लिए आपको at the time of admission first semester पे पेमेंट करना होगा इलेवन थाउजेंड सिक्स हंड्रेड वन। उसके बाद से सेकेंड सेमेस्टर से लास्ट सेमेस्टर तक हर सेमेस्टर में आपको सेवन थाउजेंड पेमेंट करना होगा। और IT के लिए at the time of admission first semester पे आपको पेमेंट करना होगा एटीन थाउजेंड सिक्स हंड्रेड वन। उसके बाद से हर सेमेस्टर में थर्टीन थाउजेंड पर सेमेस्टर के हिसाब से आपको पेमेंट करना होगा। उसके बाद अगर कट ऑफ की बात करें तो ये गवर्नमेंट कॉलेज है तो आपका अच्छा रैंक होना चाहिए इस कॉलेज में सीएस या फिर IT मिलने के लिए या फिर Ceramic Technology के लिए भी आपका एक अच्छा रैंक होना चाहिए। तो सीएससी के लिए टू थाउजेंड ट्वेंटी टू पे कट ऑफ गया था three thousand seven hundred forty three, IT के लिए कट ऑफ गया था five thousand six hundred fifty six, उसके बाद Ceramic Technology के लिए कट ऑफ गया था थर्टीन थाउजेंड वन हंड्रेड सेवेंटी टू। तो आपको अगर इस कॉलेज पे सी एस सी चाहिए तो आपका रैंक थ्री थाउजेंड के अंदर रहना चाहिए, या फिर आपको अगर I T चाहिए तो आपका रैंक फाइव थाउजेंड के अंदर रहना चाहिए, तो आपको आराम से इस कॉलेज में सी एस या फिर I T मिल जाएगा। और आपका अगर रैंक दस हज़ार से बारह हज़ार के बीच में रहता है तो आपको इस कॉलेज में Ceramic Technology भी आराम से मिल जाएगा। तो ये 2022 का कट ऑफ था। आप इससे एक आइडिया लगा सकते हो कि आपको इस कॉलेज पे कौन सा ब्रांच मिलने वाला है या फिर इस कॉलेज पे आपको एडमिशन मिलने वाला है कि नहीं। उसके बाद अगर फैकल्टी की बात करें तो इस कॉलेज का फैकल्टी बहुत ही अच्छे हेल्पफुल है और इस कॉलेज के अटेंडेंस को लेकर बहुत ज़्यादा रिस्ट्रिक्शन नहीं है और आपका क्लास, लैब या फिर वर्कशॉप बहुत अच्छा हो जाता है इस कॉलेज पे। उसके बाद आ जाते हैं मेन पॉइंट प्लेसमेंट पे। तो 2017 में इस कॉलेज पे ओवरऑल प्लेसमेंट हो गया था 81%, हाईएस्ट पैकेज किया था 10 L P A and average package था 5 एल पी ए। 2018 पे इस कॉलेज का ओवरऑल प्लेसमेंट हो गया था 77%, हाईएस्ट पैकेज किया था 7 L P A and average package था 5 एल पी ए। उसके बाद 2019 पे इस कॉलेज का ओवरऑल प्लेसमेंट हो गया था 71%, हाईएस्ट पैकेज किया था 7 L P A and average package था 5 एल पी ए। उसके बाद 2021 पे इस कॉलेज का ओवरऑल प्लेसमेंट हो गया था अप्रोक्सीमेटली 80% के करीब, एवरेज पैकेज किया था अप्रोक्सीमेटली 5 एल पी ए के करीब। और 2022 में इस कॉलेज का अप्रोक्सीमेटली 85% स्टूडेंट का प्लेसमेंट हो गया था और एवरेज पैकेज किया था 5.5 एल पी ए के आसपास। तो अगर ओवरऑल प्लेसमेंट की बात करें तो Ceramic Technology का 100% के करीब प्लेसमेंट हो जाता है, मतलब Ceramic Technology ब्रांच का 100% स्टूडेंट को ही जॉब मिल जाता है इस कॉलेज से। और सी एस एंड I T का 80% से 90% के बीच में प्लेसमेंट हो जाता है इस कॉलेज में। उसके बाद अगर कुछ कंपनीज की बात करें जो कि हर साल इस कॉलेज का स्टूडेंट को हायर कर लेता है तो Capgemini, Infosys, OCL India, I F G L, Tech Mahindra, L and T Infotech, उसके बाद T C S, I B M, A C L, A D P technology, Hitachi, Accenture, RAK ceramics, Syntel, Amazon, Cognizant, Jindal. तो ये सारे कुछ कंपनीज इस कॉलेज का स्टूडेंट को हर साल हायर कर लेता है। उसके बाद अगर ट्रेनिंग या फिर इंटर्नशिप की बात करें तो इस कॉलेज से आपको कुछ सेमिनार, वर्कशॉप या फिर इंडस्ट्रियल विजिट कराया जाएगा, लेकिन आपको कोई भी इंटर्नशिप प्रोवाइड नहीं किया जाता क्योंकि Government College है तो आपको अगर इंटर्नशिप करना है तो आपको खुद ही मैनेज करना होता है, क्योंकि आपको एक Government College में एडमिशन मिल रहा है जिसमें आपका फीस स्ट्रक्चर बहुत कम रहता है, आपको इतना ज़्यादा फ्रीडम मिल रहा है, तो इंटर्नशिप आपको अगर करना है तो खुद ही मैनेज करना होगा, कॉलेज अथॉरिटी से आपको इंटर्नशिप प्रोवाइड नहीं किया जाता है। उसके बाद अगर हॉस्टल की बात करें तो अभी सिर्फ आपको बॉयज़ हॉस्टल ही मिलेगा जिसमें सीट रहता है सिर्फ 30, और ये आपको हॉस्टल अलॉट होता है डिस्टेंस के हिसाब से, मतलब आपका घर से कॉलेज का डिस्टेंस के हिसाब से आपको हॉस्टल अलॉट होता है। और गर्ल्स हॉस्टल अंडर कंस्ट्रक्शन है तो आ, कुछ ही समय में आपको गर्ल्स हॉस्टल भी इस कॉलेज में मिल जाएगा। और अगर हॉस्टल की चार्ज की बात करें तो अप्रोक्सीमेटली आपका 1500 पर मंथ चार्ज रहता है विथ फूडिंग।
उसके बाद अगर इंफ्रास्ट्रक्चर की बात करें तो आपको एक अच्छा इंफ्रास्ट्रक्चर मिल जाएगा, मतलब गवर्नमेंट कॉलेज का जैसा इंफ्रास्ट्रक्चर होता है उससे अच्छा इंफ्रास्ट्रक्चर आपको इस कॉलेज में मिल जाएगा। और आपको अच्छा क्लास, वर्कशॉप या फिर लैब भी अच्छा मिल जाएगा इस कॉलेज में। उसके बाद अगर कुछ फैसिलिटीज़ की बात करें जो कि ये कॉलेज आपको प्रोवाइड कर देता है तो लाइब्रेरी फैसिलिटीज़ आपको मिल जाएगा। अभी फिलहाल आपको बॉयज़ हॉस्टल मिलने वाला है, गर्ल्स हॉस्टल कुछ ही टाइम पे मिल जाएगा जो कि अंडर कंस्ट्रक्शन है अभी। उसके बाद आपको कॉन्फ्रेंस रूम मिल जाएगा, ऑडिटोरियम मिल जाएगा, indoor and outdoor games facility मिल जाएगा, वॉलीबॉल कोर्ट मिल जाएगा, कैंटीन मिल जाएगा, जिम मिल जाएगा, कॉमन रूम मिल जाएगा and one twenty four into seven WiFi facilities आपको इस कॉलेज में मिल जाएगा। तो ये सारे कुछ फैसिलिटीज आपको इस कॉलेज से मिलने वाला है। उसके बाद अगर कैंपस लाइफ की बात करें तो इस कॉलेज में आपका कैंपस लाइफ बहुत ही अच्छा होने वाला है। कैंपस थोड़ा छोटा है लेकिन आपका कैंपस लाइफ बहुत ही अच्छा है या फिर इंजॉयबल होने वाला है इस कॉलेज में, क्योंकि आपका रेस्ट्रिक्शन नहीं होता है कोई भी गवर्नमेंट कॉलेज में, तो आप अच्छे तरह से अपना कैंपस लाइफ एंजॉय कर सकते हो इस कॉलेज में। और आप अगर एक्स्ट्रा करिकुलम एक्टिविटीज़ में इंटरेस्ट है तो बहुत सारा क्लब्स या फिर स्टूडेंट चैप्टर भी है, आप पार्टिसिपेट कर सकते हो, जैसे कि स्टूडेंट वेलफेयर एसोसिएशन है, उसके बाद साइंटिफिक वॉइस है, सी एस आई है, टेक क्लब है, कल्चरल क्लब है, एन एस एस यूनिट है, उसके बाद स्पोर्ट्स क्लब है। तो ये सारे कुछ क्लब्स है, आप अपने इंटरेस्ट के हिसाब से किसी भी क्लब में पार्टिसिपेट कर सकते हो। उसके बाद अगर कुछ फेस्ट की बात करें जो कि इस कॉलेज का स्टूडेंट ऑर्गेनाइज करता है तो कल्चरल फेस्ट होता है, हो जाता है इस कॉलेज में। उसके बाद टेक फेस्ट हो जाता है, एनुअल स्पोर्ट्स टूर्नामेंट होता है, freshers party, farewell party, reunion, उसके बाद एन एस एस एक्टिविटीज़ होता है बहुत सारा, जैसे कि blood donation camp, tree plantation, ये सारा कुछ एक्टिविटीज होता है एन एस एस की तरफ से। उसके बाद और भी और भी बहुत सारे इवेंट्स रहता है इस कॉलेज में। तो आपका कैंपस लाइफ बहुत ही अच्छा आने वाला है इस कॉलेज में। उसके बाद अगर कुछ प्रॉस एंड कॉन्स की बात करें तो इस कॉलेज का ओवरऑल प्लेसमेंट बहुत ही अच्छा हो जाता है। मतलब आप अगर आ, सब गवर्नमेंट कॉलेज को देखने जाओगे तो रामकृष्ण महतो या फिर कोच बिहार गवर्नमेंट कॉलेज में आपको अच्छा प्लेसमेंट नहीं मिलता है, लेकिन इस कॉलेज में ओवरऑल प्लेसमेंट बहुत अच्छा हो जाता है। आपको एट्टी परसेंट के ऊपर ओवरऑल प्लेसमेंट देखने को मिल जाएगा इस कॉलेज में। और आप अगर Ceramic Technology में एडमिशन लेते हो तो आपका हंड्रेड परसेंट ही प्लेसमेंट हो जाएगा इस कॉलेज से। आप अगर सी एस या फिर I T में प्लेसमेंट लेते हो तो आपको 80 से 90 परसेंट के बीच में ओवरऑल प्लेसमेंट मिल जाएगा इस कॉलेज से। और इस कॉलेज आपको, ये कॉलेज आपको एवरेज पैकेज भी अच्छा प्रोवाइड कर देता है जो कि फाइव एल पी ए से five point five L P के बीच में रहता है, तो आपको एक अच्छा एवरेज पैकेज भी इस कॉलेज से मिल जाएगा। लेकिन एक प्रॉब्लम आप कह सकते हो कि इंटर्नशिप आपको प्रोवाइड नहीं किया जाता है, तो आपको अगर इंटर्नशिप करना है तो आपको खुद मैनेज करना होगा। और इसका कैंपस लाइफ भी बहुत अच्छा होने वाला है, मतलब आपको ए क्लास कैंपस तो नहीं मिलने वाला है क्योंकि एक गवर्नमेंट कॉलेज है, कैंपस छोटा है, लेकिन आपका कैंपस लाइफ अच्छा होने वाला है क्योंकि आपको रिस्ट्रिक्शन कुछ भी नहीं मिलने वाला है इस कॉलेज में। और मैंने बोला था कि at the end of the video इस कॉलेज के साथ थोड़ा बहुत कंपेरिजन करेंगे gcelt का। तो ओवरऑल प्लेसमेंट के मामले में gcect आगे है, मतलब आपको gcelt में ओवरऑल प्लेसमेंट देखने को मिलेगा सेवेंटी परसेंट के करीब, और इस कॉलेज पे मतलब Ceramic Technology कॉलेज पे आपको ओवरऑल प्लेसमेंट हो जाता है एट्टी परसेंट के ऊपर।
उसके बाद अगर एवरेज पैकेज की बात करें तो gcelt आपको एवरेज पैकेज प्रोवाइड करता है 4.5 एलपीए के आसपास, लेकिन gcect आपको एवरेज पैकेज प्रोवाइड कर देता है 5 एलपीए से 5.5 एलपीए के आसपास। तो एवरेज पैकेज के मामले में भी gcect आगे है। उसके बाद अगर कैंपस लाइफ की बात करें तो दोनों कॉलेज में आपको सेम कैंपस लाइफ मिलने वाला है, gcect या फिर gcelt। अब जिस कॉलेज में भी एडमिशन लेते हो तो आपको अच्छा कैंपस लाइफ मिल जाएगा। उसके बाद अगर लोकेशन की बात करें तो इस मामले में आप gcelt को प्रेफर कर सकते हो, क्योंकि gcelt है सॉल्ट लेक पे और gcect है बेलेघाटा के पास। तो इस मामले में आप gcelt को प्रेफर कर सकते हो, लेकिन ओवरऑल प्लेसमेंट या फिर एवरेज पैकेज के हिसाब से gcect आगे रहता है, क्योंकि आपको gcect में सेरामिक टेक्नोलॉजी में हंड्रेड परसेंट के करीब प्लेसमेंट मिल जाता है और CSIT के लिए एट्टी परसेंट या फिर नाइन्टी परसेंट के करीब आपको प्लेसमेंट मिल जाता है। और एवरेज पैकेज भी फाइव एल पी ए से ऊपर प्रोवाइड कर देता है ये कॉलेज, तो आपको फाइव एल पी ए से five L P A, five point five L P A तक एवरेज पैकेज भी इस कॉलेज से मिल जाएगा। तो ये था इस कॉलेज के बारे में सारे डिटेल्स, जो कि आपको इस कॉलेज पे एडमिशन लेने से पहले जानना बहुत ज़्यादा जरूरी था। इसके बाद भी आपका अगर कुछ भी कॉलेज आता है इस कॉलेज के बारे में तो आप मुझसे कनेक्ट हो सकते हो फेसबुक पेज या फिर इंस्टा के थ्रू, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे ही मिल जाएगा। और आप अगर मेरे चैनल पे नए हो तो चैनल को एक सब्सक्राइब जरूर कर देना, और ये वीडियो आपके लिए अगर थोड़ा भी हेल्पफुल होता है तो वीडियो को एक लाइक जरूर कर देना। तो चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट रिव्यू के साथ। तब तक के लिए keep sharing, keep liking and keep liking me also.